Hi friends, technical Subhashis channel में फिर से एक बार आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी Table Fan जिसमें से फाइव वायर निकली हुई है, उस फाइव वायर को आसानी से कैसे connection करें। इसलिए हम फाइव वायर निकला हुआ है ऐसे एक fan ले लेते हैं। इसमें हम देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार और पाँच वायर। इसमें से एक ब्लू, एक येलो, एक ग्रीन, एक वाइट और एक रेड। तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं, सिर्फ एक सीरीज लाइन लेना है। आपका सीरीज लाइन बनाना नहीं आती तो कमेंट कीजिएगा, हम इसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। आप मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं, मल्टीमीटर सबके पास नहीं होती, इसलिए हम सीरीज लाइन से टेस्ट करेंगे। सबसे पहले हम इस पांच वायर के बारे में जान लेते हैं। इन पांच वायर में से दो वायर कैपेसिटर की होती है और तीनों वायर कॉयल का, एक लो, एक मीडियम और एक हाई। इसमें से हम कैपेसिटर का कौन सी वायर है वो चेक करेंगे। तो आपको बता दूं, जिस दो वायर में connection करने से सीरीज लाइन का बल्ब सबसे धीमी धीमी जलेगा, वो दोनों वायर कैपेसिटर का होगा। तो अब हम चेक कर लेते हैं। इसलिए हम सीरीज लाइन का एक वायर को ब्लू में connection कर लेते हैं और दूसरी को हम ग्रीन में connection करके देखते हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं सीरीज लाइन बहुत तेज़ जल रही है। अब मैं वाइट में connection कर लेते हैं तो इसमें थोड़ा धीमी जल रही है। अब मैं येलो में connection करके देखते हैं, इसमें भी तेज़। आप रेड में connection कर लेते हैं, अब देखते हैं इसमें भी तेज़। अब मैं इस वायर को हम ग्रीन में connection कर लेते हैं। अब ब्लू वायर को हम connection करके देखते हैं, इसमें तेज़, वाइट में भी थोड़ा सा कम, ब्लू में ज़्यादा, रेड में ज़्यादा। अब मैं इस वायर को वाइट में connection कर लेते हैं। अब मैं ब्लू में connection कर लेते हैं, इसमें थोड़ा सा धीमी। अब मैं ग्रीन में connection कर लेते हैं, इसमें भी थोड़ा सा धीमी। आप येलो में connection कर लेते हैं, इसमें भी थोड़ा सा धीमी। अब मैं रेड में connection कर लेते हैं। आप देख सकते हैं रेड और वाइट इन दोनों में सबसे धीमी जल रही है। चेक करने के बाद हमको ये मालूम हुआ वाइट और रेड में सबसे धीमी जल रही है। तो हम इन तीन वायर को अलग कर लेते हैं और इन दो वायर में हम कैपेसिटर connection कर लेते हैं। अब हम सीरीज लाइन का एक वायर को हम कैपेसिटर का किसी भी एक वायर से connection कर लेते हैं।
अगर fan उल्टी दिशा में घूमेगा, हम सीरीज लाइन का ए वाला वायर इसमें से खुल के कैपेसिटर का दूसरी साइड में connection कर देंगे। अब मैं सीरीज लाइन की दूसरी वायर को इन तीनों में से किसी भी एक में connection कर देंगे। इससे पहले हम fan को सामने घुमा लेते हैं और शाफ्ट में टेप कर लेते हैं ताकि पता चले fan किधर घूम रहे हैं, उल्टी या सीधा। अब मैं सीरीज लाइन की दूसरी वायर को हम इन तीन वायर में से किसी भी एक में connection करके देखेंगे। तो हम देख रहे हैं fan उल्टी दिशा में घूम रहे हैं। तो हम सीरीज लाइन की इस वायर को हम कैपेसिटर की दूसरी ओर connection कर लेते हैं। तो आप चला के देखते हैं। अब हमारा fan सीधा घूम रही है। यह हम देख सकते हैं तीनों में connection करने से अलग-अलग स्पीड से ये fan घूम रहे हैं। तो आप इस तरीके से Table Fan का 5 Wire connection कर सकते हैं। तो thank you for watching my video.